Hello everyone, welcome back to my channel. दोस्तों, आज के इस video में हमें क्या बात करने वाले हैं आप लोग तो थंबनेल देखकर समझ गए होंगे। दोस्तों, आप लोग थंबनेल में जो भी देखा है उसके बारे में हम इस video में बात करेंगे। दोस्तों, अगर आपके पास आपके पुराना टीवी है और आप एक नया smart tv खरीदना चाहते हैं, लेकिन आपके पास इतना अमाउंट नहीं है कि आप एक smart tv खरीद सकते हैं, तो आज के इस video में मैं आपको बताऊंगा कि आप आपका पुराने टीवी को कैसे smart tv में कन्वर्ट कर सकते हैं। दोस्तों, आप लोगों को तो पता होगा कि पिछले पाँच सात सालों में भारत में टीवी का बाज़ार काफ़ी तेज़ी से बदला है। अब भारत में smart tv की हालत स्मार्टफोन जैसी हो गई है।
बात तो सही है। <laughs>
आज आपको ट्वेंटी थाउजेंड रुपये से कम कीमत में भी फोर्टी थ्री इंच का smart tv मिल जाएगा। दोस्तों, कुछ साल पहले नॉन स्मार्ट एलईडी टीवी का दौर आया था और अब smart tv का दौर आया है। smart tv का सबसे बड़ा फायदा यह है कि इसमें इंटरनेट कनेक्टिविटी मिलती है, जिससे आप फ़ोन में चलने वाले लगभग सभी एप्लीकेशन को अपने टीवी पर भी चला सकते हैं। यहाँ तक कि आप smart tv पर फेसबुक भी इस्तेमाल कर सकते हैं।
Oh my God! Wow!
यदि आपके पास पुराने नॉन smart tv है और अब आप अपनी टीवी पर अमेजन प्राइम और नेटफ्लिक्स देखना चाहते हैं तो आपके पास दो ऑप्शन है। पहला यह है कि आप नया smart tv खरीदें और दूसरा तरीका जो है मैं आपको इस video में बताऊंगा। उससे पहले जो लोग चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर सेट कर दीजिए ताकि आगे से आपको इसी तरीके से वीडियो मिलता रहेगा।
ये बड़ी अच्छी बात कही आप।
दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि आपका पुराना टीवी smart tv बन सकता है जब उसमें यूएसबी या एचडीएमआई पोर्ट होगा। यदि आपके टीवी में ये पोर्ट हैं तो आप एयरटेल एक्सट्रीम बॉक्स के ज़रिए अपने टीवी को smart tv बना सकते हैं। इस बॉक्स में आपको Android 9.0 Pie, Google Play Store, Google Assistant और वॉइस कंट्रोल की सुविधा भी मिलती है। इसके अलावा आप एचडीएमआई केबल के ज़रिए इस सेटअप बॉक्स को अपने पुराने टीवी के साथ भी जोड़ सकते हैं और इसके बाद इंटरनेट के ज़रिए टीवी को चला सकते हैं और मनचाहा जो एप्लीकेशन को यूज करना है उसको यूज कर सकते हैं। दोस्तों, डिश टीवी ने टाटा स्काई और वीडियोकॉन जैसे कंपनियों को कड़ी टक्कर देने के लिए smart hub Android HD setup box को लॉन्च किया था। इस सेटअप बॉक्स में Google Play Store, Google Assistant के साथ इनबिल्ट क्रोमकास्ट का सपोर्ट है। इसके अलावा आप dish TV smart kit dongle को खरीद कर अपने पुराने टीवी से जुड़े इस बॉक्स में कनेक्ट करके अमेजन प्राइम और नेटफ्लिक्स जैसे ऑनलाइन स्ट्रीमिंग ऐप की वीडियो भी देख सकते हैं। दोस्तों, अगर आप अपने पुराने टीवी को स्मार्ट बनाना चाहते हैं तो आप अमेजन फायर स्टिक का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। आपको इस डिवाइस में अलेक्सा वॉइस रिमोट कंट्रोल के साथ अमेजन प्राइम और नेटफ्लिक्स जैसे प्रीमियम एप्लीकेशन का एक्सेस मिलेगा। वहीं आप इस टीवी स्टिक को एचडीएमआई पोर्ट के जरिए टीवी से कनेक्ट कर सकते हैं, जिससे आपका पुराना टीवी स्मार्ट बन जाएगा और आपको काफ़ी इंटरेस्टिंग लगेगा उसको यूज़ करने में।
मजा आया।
और दोस्तों, टाटा स्काई ने अन्य डीटीएच कंपनियों को कड़ी टक्कर देने के लिए टाटा स्काई बिंज प्लस का सेटअप बॉक्स को पेश किया था। आपको इस डिवाइस में गूगल क्रोमकास्ट के साथ गूगल असिस्टेंट का सपोर्ट भी मिलेगा। वहीं ये सेटअप बॉक्स 4K, HD, LED और एलसीडी टेक्निक वाले टीवी को सपोर्ट करता है। साथ ही इसे ऑडियो और वीडियो केबल के जरिए पुराने टीवी के साथ कनेक्ट भी किया जा सकता है। दोस्तों लास्ट में मैं आपको रियलमी का एक टीवी स्टिक के बारे में बताऊंगा जिसका नाम है Realme 4K smart Google TV stick. दोस्तों इसकी कीमत थ्री थाउजेंड ट्रिपल नाइन रुपये है। इसके साथ गूगल टीवी का सपोर्ट है। इसकी मदद से आप अपने किसी भी पुराने टीवी को smart tv की तरह इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके साथ दो जी बी रैम और एट जी बी स्टोरेज के साथ डुअल कोर जी पी यू मिलता है। इसके साथ H D R ten plus का सपोर्ट भी मिलता है। दोस्तों ये टीवी स्टिक को यूज करके आप आपका पुराने टीवी को smart tv में कन्वर्ट कर सकते हैं और आप आपका पुराने टीवी में नेटफ्लिक्स, अमेजन प्राइम और बहुत सारे प्रीमियम एप्लीकेशन का मज़ा भी ले सकते हैं। दोस्तों अगर आपके पास नया smart tv को ख़रीदने के लिए उतनी अमाउंट नहीं है तो आप आपका पुराने टीवी को भी smart tv इसी तरीके से बना सकते हैं और आप आपके पुराने टीवी में ही smart tv का मज़ा ले सकते हैं।
ठीक है।
दोस्तों आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक शानदार टॉपिक के साथ।